परिश्ट भाजपा नेता उमा भारती आयोध्या में बाबरी मस्चित विद्वन्स के मामले में विशेश CBI अदालत में पेश हुई और खुद को निर्दोश पताया इस मामले में अदालत में बयान दर्ज को राने वाली उमा भारती 19 वी आरोपी हैं उन्होंने विशेश CBI नियाधीश S.K. यादत के अदालत में दिये गए अपने बयान में कहा कि 1952 में केंद्र की ततकालन कांगरेश सरकार ने राजणीतिक बतले की भाबना से उन पर बाब बाबरी मस्चिद विद्वन्स के मामले में 32 आरोपियों के बयान दर्ज कर रही है इस मामले में भाजपा नेता और पुर्व उप्रधान मंतरी लाल क्रिशन आडवानी उत्रप्रदेश के पुर्व मुख्य मंतरी कल्यान सिंग और पुर्व केंद्री मंतरी मुरली मनोहट जोशी का बयान दर्ज होना अभी बाकी है उमा भारती ने कहा कि ततकालिन केंद्र सरकार ने बाबरी विद्वन्स मामले में अपने राजनीतिक हितों को साधनी के लिए उनके तथा अन्य लोगों के खिलाफ मुकत्मा दर्ज किया था सभी को राजनीतिक दवाप में गलत तरीके से फसाया जा रहा है उमा भारती ने इस मामले में सीबियाई द्वारा पेश के गए सबूतों पर कहा कि ये सब राजनीतिक दुश्मनी की वज़त से किया गया है हाला कि अदालत के बाहर आकर उन्होंने संबाद्दाताओं से कहा कि राममंदिर अभियान से भारती ने अदालत में दिये गए बयान पर संबाद्दाताओं को कुछ भी बताने से इंकार करते वे कहा मैं भारत के कानूनों को वेदो की तरह मानती हूँ अदालत एक मंदिर है और उसमें बैठे वे नैधिश को मैं भगवान की तरह मानती हूँ उनके सामने मैंने जो ब पिछले साल 40 दिनों की लंबी सुनवाई के बाद 9 नवंबर को बावरी मस्चिद राम जन्भुमी जमीन विवाद पर अपना फैसला सुनाते हुए विवादित जमीन पर मुस्लिम पक्ष का दावा खारिच करते हुए हिंदू पक्ष को जमीन देने को कहा था विवादित जमीन पर अदालत का फैसला आने और केंद्र सरकार द्वारा युध्या में राम मंदिर निर्मान क्ले ट्रस्ट गठित करने के फैसले के बाद उमा भारती ने कहा था कि अगर बावरी मस्चिद का धाचा नहीं हटाया जाता तो सच सब के सामने नहीं आता विशेश CBI अदालत 6 दिसंबर 1952 को एध्या में बावरी मस्चिद विद्वन्स के मामले में 32 आरोपियों के बयान दर्च कर रही है उच्छतमने आयाले के निर्देशन उसार विशेश अदालत इस मामली की सुनवाई 31 अगस्त तक पूरी करने के लिए रोजाना काम कर रह ही है शुक्रिया आपको प्रोग्राम कैसा लगा जरूर बते हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूने और साथ ही बेल आइकोन को जरूर दबाए